नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे अपने YouTube channel M K mistri पर। और आज हम आपको दिखाएंगे कि लेंटर या फिर DPC जो मकान में दी जाती है वो कहाँ पे देना चाहिए, और अगर आप स्लिप या तान पट्टी निकाल रहे हो तो देना चाहिए या नहीं, तो इसका हमेशा ध्यान रखें। तो आज आपको दिखाएंगे हम। हाँ तो दोस्तों, इसमें स्लिप नहीं दी है, तान पट्टी देख लीजिए आप, ये स्लिप हाइट हो गई है पूरी चौखट के बराबर। तो इसमें हमने तान पट्टी नहीं दी है। तो इसमें DPC का क्या रहता है, ये DPC जो लेंटर, इसमें तार धरे गए हैं, दो तार दस एम एम के तार धर दीजिए। उसके बाद में इसमें कंक्रीट कर दीजिए। तो उसके लिए आपको क्या है कि ये पूरी जो हाइट है ऊपर से तो नीचे तक की पूरी हाइट है, उसका सेंटर निकाल लीजिए। और सेंटर के जो रद्दा आता है ईंट का, उसमें आप DPC कर दीजिए। अगर आप स्लिप नहीं निकाल रहे, तान पट्टी निकालते हैं ना घर में मकान में, अगर वो नहीं निकाल रहे तो DPC ज़रूर दीजिएगा। अगर स्लिप निकाली है आपने तो कोई ज़रूरत नहीं है इसमें आपको DPC देने की या फिर लेंटर देने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर स्लिप दी है तो स्लिप में क्या है, मकान का सजाता है, मगर इसमें क्या है कि बिल्कुल भी तान पट्टी या फिर स्लिप नहीं निकाली गई है, तो इसलिए इसमें DPC देनी अनिवार्य हो गई थी। अन्यथा क्या रहता है कि आपकी दीवार है वो तिरछी बांकी हो जाती है कि झूल जाती है बोलते हैं उसको। तो हमेशा ध्यान रखें कि लेंटर को सेंटर में दीजिए अगर आपने तान पट्टी नहीं निकाली है तो, और अगर तान पट्टी निकाली है तो आप उसमें मत दीजिएगा, उसका बहुत फ़ायदा रहता है। और ये अभी हमारा नया मकान बनाया है, तीन कमरे बनाए हैं उसमें। दोस्तों काफ़ी दिन हो गए, कम से कम दस से पंद्रह दिन बाद video बना रहे हैं आज। तो video को लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर अच्छा लगे तो, और channel को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कीजिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद video देखने के लिए।